Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 9th Maths की exercise 1.6 प्लस उसका इंट्रो। अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर एग्जाम्पल exercise 1.6 का देखना है या फिर exercise 1.6 का कोई भी पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टाइम स्टैम्प देख सकते हैं। वहाँ क्लिक करें, करेंगे तो आपका क्वेश्चन और एग्जाम्पल वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। बट आई सजेस्ट कि आप इसकी इंट्रोडक्शन जरूर देखें, जिसमें मैं आपको कुछ लॉज बताऊंगी कि Exponents को हम कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, क्या होते हैं Exponents, क्या होते हैं बेस और इनको हम कैसे अप्लाई करते हैं फॉर रियल नंबर्स। तो यस, हमें यहाँ पे क्या करना है कि if a is greater than zero be a real number. A is greater than का ज़ीरो का मतलब क्या है कि जो a है वो आपका नेगेटिव नहीं होना चाहिए, वो रियल नंबर है और ज़ीरो से ग्रेटर है। और m n जो है वो इंटीजर्स है। Then, then कुछ यहाँ पे लॉज हैं वो मैं लिखने लगी हूँ। सो, पहला लॉ है वो क्या कहता है, a की पावर m इंटू a की पावर n इक्वल्स टू a की पावर m प्लस n। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि मान लो ये कोई भी आपको डिजिट दे रखी है, इसे हम बेस कहते हैं, इसे हम बेस कहते हैं, बेस की पावर को हम एक्सपोनेंट कहते हैं। ठीक है, और अगर दोनों तरफ बेस सेम है और दोनों की पावर्स ऐसे हैं तो उन दोनों पावर्स को हम क्या कर सकते हैं, प्लस कर सकते हैं। मैं साथ के साथ एग्जाम्पल भी देती रहती हूँ आपको। जैसे कि मान लो थ्री की पावर यहाँ पर टू है इंटू थ्री की पावर यहाँ पे फाइव है, तो आप क्या लिख सकते हो, थ्री की power two plus five that is three की पावर सेवन, ये हो जाएगा आपका answer. This is base, base की पावर इज एक्सपोनेंट। ठीक है, तो ये था आपका फर्स्ट लॉ। सेकेंड लॉ क्या कहता है कि मान लो अगर, आ, ये a की पावर m है और ऊपर उसके a की पावर n है, तो आप इन दोनों पावर्स को मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो कि फाइव की पावर मान लो टू है और उसके बाहर पावर मान लो थ्री है, तो आप क्या करोगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, तो five two multiply three that is five की पावर सिक्स, ये आपका आंसर। ठीक है, उसके बाद थर्ड लॉ क्या कहता है आपका, थर्ड लॉ कहता है कि मान लो अगर a की पावर m और यहाँ a की पावर n है, तो जैसे पहले दोनों मल्टीप्लाई में थे, पावर्स हमने ऐड कर दी, अब ये दो दोनों जो बेस हैं वो डिवीजन में है और दोनों बेस सेम है, तो पावर्स जो होती हैं वो क्या हो जाती हैं, माइनस हो जाती हैं, m माइनस एन हो जाता है। ठीक है, और इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल है आपके पास, जैसे मान लो फाइव की पावर यहाँ पे सिक्स मान लेते हैं, यहाँ फाइव की पावर यहाँ टू मान लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव की power six minus two which is equal to five की पावर फोर, ये आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, ऐसे ही फोर्थ लॉ आपका क्या कहता है, कि मान लो अगर ए की पावर m, ठीक है, एंड बी की पावर भी m है, यानी कि अब जैसे फर्स्ट था बिल्कुल उसका ऑपोजिट है, जैसे यहाँ बेस सेम थे, पावर्स को हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। अब यहाँ पे जो Exponents हैं यानी कि जो पावर्स हैं वो बिल्कुल सेम है लेकिन बेस डिफरेंट है, तो हम क्या लिख सकते हैं, बेस को मल्टीप्लाई करके पावर हम एक बार लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लो यहाँ पे थ्री की पावर टू है और यहाँ पर सेवन की पावर टू है, तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, ऐसे ऐसे, तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन की पावर टू हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो हमने क्या कर दिया, इनको मल्टीप्लाई कर दिया और उसको हमने ऐसे एक बार लिखा। तो ये थे इसके कुछ लॉज। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मान लो बाय चांस कभी कुछ ऐसा हो जाता है, टू की पावर मान लो यहाँ पर टू है, यहाँ नीचे भी टू की पावर मान लो टू है, ठीक है, तो according to third law base same है तो पावर क्या हो जानी चाहिए, माइनस हो जानी चाहिए, तो टू माइनस टू, ये टू की पावर क्या हो जाएगी, ज़ीरो। किसी भी रियल नंबर की पावर अगर ज़ीरो होती है तो वो हमेशा क्या आता है आपका, वन आता है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से कंक्लूड मैं एक चीज़ कर रही हूँ कि ए की पावर ज़ीरो मतलब ए जो है वो अगर आपका रियल नंबर से बिलोंग करता है, ए जो है वो रियल नंबर है अगर आपका, और ए की पावर जो है वो ज़ीरो है, तो उसका आंसर हमेशा क्या आएगा, वन आएगा। यानी कि किसी भी एक्स, कोई भी नंबर का एक्सपोनेंट अगर ज़ीरो है तो उसका आंसर क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। एक चीज़ और है यहाँ पर, इसको आप एक तरीके से फिफ्थ लॉ कह सकते हो या आप इसको एक्सेप्शनल केस भी इंपॉर्टेंट भी बोल सकते हो, ठीक है। एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगी इसी पेज पर, जस्ट because आपको एक ही पेज पे सब कुछ याद रह जाए, ये तो फिफ्थ लगा लो एक बार के लिए, ठीक है। एक सिक्स्थ बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मान लो कभी भी कभी भी कुछ ऐसे लिखा होता है कि रूट ए और यहाँ एन लिखा हुआ है, ठीक है, for any natural number n, तो आप उसको इस तरीके से लिख सकते हो, ए की पावर वन बाई एन लिख सकते हैं। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि मान लो यहाँ पर थ्री है, ठीक है, रूट थ्री है, और थ्री की पावर जो है यहाँ पे, यहाँ पे भी थ्री लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है, तो यहाँ हम इस इसको लिख सकते हैं थ्री की पावर वन बाई थ्री। इसका मतलब होता है क्यूब रूट। आपने स्क्वायर रूट तो सुना ही हुआ है, है ना। इसको आप ऐसे समझिए, जब कभी भी खाली ऐसे लिखा हुआ है रूट थ्री लिखा है, रूट थ्री का मतलब क्या होता है, इसकी पावर जो है वो क्या है, वन बाय थ्री है। अगर यहाँ पे टू भी लिखा है तो भी यही मतलब है, यहाँ टू लिखा है या नहीं लिखा है, इसका मतलब यही होता है कि स्क्वायर रूट है जिसकी पावर वन बाय टू है। अगर यहाँ पे ऐसे थ्री लिखा है, थ्री का मतलब क्या होता है, ये क्यूब रूट है, तो ये हो जाएगा थ्री की पावर वन बाय थ्री, ठीक है। याद से एक चीज़ पता होनी चाहिए कि ये जो है ये हमेशा कि ये जो थ्री है ना, ये इस रूट की गोदी में बैठा हुआ है, इसके लैप में बैठा है। ऐसा बहुत डिफरेंट है, ये ध्यान से देखना। थ्री रूट थ्री लिखा होना और रूट थ्री के इधर थ्री लिखा होना, ये बहुत both are different things, this is not equal. ये चीज़ ध्यान रखिए, क्योंकि मैंने काफ़ी बच्चों को देखा है वो इसी चीज़ में बहुत कंफ्यूज होते हैं, दिस एंड दिस थिंग। इसका मतलब है कि थ्री मल्टीप्लाई रूट थ्री है, ठीक है, इसका ये मतलब है, लेकिन इसका मतलब है थ्री की पावर जो है वो वन बाय थ्री है। ये ध्यान रखेंगे कि रूट की लैप में बैठा है, गोदी में बैठा है, और ये आगे की तरफ बैठा हुआ है, तो ये टू डिफरेंट थिंग्स होती हैं, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ भी क्लियर हो गई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसी से रिलेटेड एग्जाम्पल। तो example 21 करते हैं। तो इसका 21 का जो है वो फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, टू की power two by three into two की पावर वन बाई थ्री। तो हमने अभी अभी देखा कि जब हमारे पास दो सेम बेस होते हैं तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो यहाँ मैं एक बार के लिए आपके लिए लिख देती हूँ कि जैसे कि a की पावर m इंटू ए की पावर n है, तो आप a की पावर m प्लस एन लिख सकते हो। Same same base exponents add हो जाते हैं। ये मैंने आपको सिर्फ रिकॉल कराने के लिए लिखा है, आप ज़रूरी नहीं है आप एग्जाम में ये लिखेंगे, ठीक है। तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन से यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं कि आपने टू लिया और यहाँ पे लिख दिया two by three plus one by three, तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा आपका थ्री बाय थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, यस अगेन थ्री से थ्री कैंसिल, तो टू की पावर वन आती है, <laughs> जीरो नहीं आती। कई बच्चों को मैंने देखा है वो गलतियां कर जाते हैं छोटी छोटी, तो याद से। तो टू की पावर वन, टू की पावर वन का मतलब क्या है, two, and two is your answer, ठीक है। तो अब सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, सेकंड पार्ट में आप देख सकते हो कि अगर एक की ही पावर है और उसकी भी पावर है, तो आप यहाँ पे देखो जैसे ये थी, इसकी पावर ये थी, इन दोनों पावर्स को हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे हमने कौन से वाली आइडेंटिटी लगा रहे हैं, कौन सा लगा रहे हैं कि ए की पावर एम की पावर एन, तो इनको हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये अगेन मैं आपको याद कराने के लिए लिख रही हूँ, अदरवाइज जरूरी नहीं है लिखना, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, three one by five into four, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री की पावर फोर बाय फाइव। आगे फर्दर इसको सॉल्व करने की नीड नहीं है ना, दिस इज योर आंसर, ठीक है। तो अब थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, थर्ड पार्ट में देखो पावर जो बेसिस हैं वो दोनों सेम है और जो पावर्स होंगी वो जो बेस है सेम है और डिवीजन में है, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, subtract as per the third law. Same base divide में तो पावर क्या हो जाएंगी, माइनस। तो हम यहाँ लिखेंगे ए की पावर m ए की पावर एन, ये हो जाएगा ए की पावर एम माइनस एन। तो हम ये वाला लॉ लगाने वाले हैं। तो यहाँ आ जाएगा सेवन की power one by five minus one by three. तो सेवन की पावर एलसीएम ले लेंगे, फिफ्टीन आ जाएगा, ये हो जाएगा three minus five which is equal to seven की power minus two by fifteen. ठीक है, तो अब यहाँ पे इसका आंसर आप यहीं पर ही छोड़ सकते हो कि सेवन की power minus two by fifteen. ठीक है, एक चीज़ मैं आपको एक्स्ट्रा ज़रूर बताना चाहूँगी, यहाँ पर आपका ncert में यहीं तक ही आंसर है और यहाँ पे आप अपना आंसर छोड़ भी देंगे तो गलत नहीं है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको एक्स्ट्रा बताना चाहूँगी, जब कभी भी ऐसे नेगेटिव में आता है ना, इसका मतलब क्या होता है, देखो टू की पावर माइनस वन का मतलब होता है कि ये इसका इन्वर्स है, तो आप इसको लिख सकते हो टू की पावर वन। जब कभी भी नेगेटिव, ये आपने I think six seventh eight standard में भी ये चीज़ें की होंगी, जब कभी भी पावर नेगेटिव में होती है तो आप उसका रेसिप्रोकल कर देते हो। ठीक है, तो अगर मान लो यहाँ सेवन की power minus two by fifteen है, तो अगर मेरे को इसको पॉजिटिव बनाना है तो मैं क्या करूँगी, इसको माइनस है ना तो इसका इन्वर्स हो जाएगा, वन बाय सेवन की पावर क्या हो जाएगी, टू बाय फिफ्टीन हो जाएगी। ठीक है, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि मान लो वन अपॉन में टू की पावर थ्री लिखी हुई है तो आप इसको लिख सकते हो टू की पावर माइनस थ्री। याद आया, इतना तो आपने कर रखा है, टू की पावर माइनस थ्री। तो अगर टू की पावर माइनस वन है तो क्या हो जाएगा, वन बाय टू की पावर वन। तो कभी भी नेगेटिव में अगर आप लोगों की Exponents होता है तो उसका मतलब क्या होता है, बेस को आपने क्या कर देना है, उसका रेसिप्रोकल कर देना है। ठीक है, तो ये था third part. Similarly fourth part देखते हैं। फोर्थ पार्ट जो है, अब यहाँ पे बेस डिफरेंट है, है ना, तो यहाँ पे देखो बेस डिफरेंट है तो हम पावर्स को क्या कर देंगे, एक कॉमन ले लेंगे, बेसिस को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा ए की पावर m इंटू बी की पावर m, ये हो जाएगा ए बी की पावर m। तो अब ये वाले लॉ के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करेंगे हम। तो यहाँ हम लिख सकते हैं थर्टीन मल्टीप्लाई सेवनटीन की power one by five, thirteen multiply seventeen this is two twenty one की power one by five, this is your answer. ये था एग्जाम्पल ट्वेंटी फर्स्ट। चलिए करते हैं स्टार्ट Exercise 1.6। तो स्टार्ट करते हैं with first question. First question का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, पहले तो हमें इसको फाइंड करना है। दिस इज सिक्सटी फोर की पावर वन बाय टू। तो हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले इसको ना क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे, सिक्सटी फोर के हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। ठीक है, क्या होती है सिक्सटी फोर की प्राइम फैक्टराइजेशन, सबसे छोटा टेबल जो इस पे जाता हो दैट इज टू, तो टू को करेंगे, दिस इज थर्टी टू, फिर टू को करेंगे ये आ जाएगा सिक्सटीन, टू एट आ जाएगा, टू फोर, फिर से टू टू, तो ये टू कितने टाइम्स आ रहा है, one two three four five six times आ रहा है।
ठीक है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि जो 64 है this is equal to 2 की पावर 6, ठीक है, तो 2 की पावर 6 है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, जैसे कि यहाँ 64 की पावर वन बाई टू, तो 64 की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, 2 की पावर 6, तो 2 की पावर 6 की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पे क्या देखा, हमें यहाँ पे कौन सा लॉ लगाना पड़ेगा, अब लॉ चेक करते हैं। ऐसा लॉ है हमारे पास कि अगर जब एक, एक बेस होता है और अगर पावर इस, इस तरीके से हो तो पावर को हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि ए की पावर m की पावर n जो हो जाएगा a की पावर m इंटू एन हो जाएगा। ये वाला हम यहाँ पे लॉ लगाने वाले हैं। तो अब हम क्या करेंगे, 2 की power 6 multiply one by two which is equal to क्या आ जाएगा, 2 की पावर 3, यानी कि 2 को हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट जो हो गया वो आपका आ गया आंसर। तो इस तरीके से हमने बाकी पार्ट भी सॉल्व करने हैं। ये था फर्स्ट पार्ट। अब सेकेंड पार्ट में क्या है, 32 की पावर वन बाय फाइव, तो अब 32 की हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो देखो 32, तो 2 16, 2 8, 2 4, 2 2 एंड 1, 1 2 3 4 5। तो यहाँ 2 कितनी बार आ रहा है, 5 टाइम्स। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो 32 इज इक्वल टू 2 की पावर 5, राइट। तो 32 की जगह पे हम लिख रहे हैं 2 की पावर 5, जिसके ऊपर क्या है वन बाय फाइव। तो अगेन सेम लॉ लगेगा यहाँ पर, तो ये क्या हो जाएगा 5 multiply one by five cancel हो जाएगा, यहाँ पे 2 की पावर 1, 2 की पावर 1 का मतलब 2 and 2 is your answer, right. तो ये था इसका सेकंड पार्ट। चलिए करते थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में क्या है, 125 की प्राइम फैक्टराइजेशन। तो 125 की प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं हम। सबसे छोटा नंबर 5 ही है जिस पे ये जाएगा, 2 एंड 5 25, 5 5 ज़ा 25, ठीक है। तो ये 5 कितने टाइम्स आ रहा है, 3 टाइम्स। तो 125 को आप लिख सकते हो 5 की पावर 3, ठीक है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, 5 की पावर 3, लेकिन उसकी पावर कितनी है, वन बाय थ्री। तो अगेन सेम लॉ लगेगा, तो 5 की पावर 3 मल्टीप्लाई वन बाय थ्री, थ्री से 3 कैंसिल, 5 की पावर 1, 5 की पावर 1 का मतलब क्या हुआ, 5। तो आपने जो पावर है छोटी सी लगानी है, गलती से बड़ी लगी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर 5। तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए करते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन में भी सेम हमें फाइंड ही करना है, इनकी वैल्यूज ही सॉल्व करनी है। तो सबसे पहला पार्ट है 9 की पावर थ्री बाई टू। तो सबसे पहले तो हम 9 के फैक्टराइजेशन करेंगे, करते हैं 9 के फैक्टराइजेशन। चलिए ये हो जाएगा 3 पे जा रहा है, 3 थ्री ज़ा, तो यानी कि 9 को हम लिख सकते हैं 3 की पावर 2 लिख सकते हैं, ओके। तो हम 9 की जगह पे लिख रहे हैं 3 की पावर 2, लेकिन ऊपर कौन सी पावर है, थ्री बाई टू। अगेन कौन सा लॉ लगेगा आपका, यही वाला लॉ लगेगा, बेस एक है, पावर्स क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो यहाँ एक बार मैं लिख देती हूँ ए की पावर m की पावर n, तो ए की पावर m इंटू एन, ये वाला हमने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। तो अब ये क्या करेंगे हम, 3 की पावर 2 को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई टू से, 2 से 2 कैंसिल, ये हो गया 3 की पावर 3। 3 की पावर 3 का मतलब क्या है, 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन इज योर आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसे सॉल्व करेंगे। ये था फर्स्ट पार्ट। चलिए करते हैं सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में है 32 के पावर टू बाय फाइव, यानी कि 32 को प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। 32 की प्राइम फैक्टराइजेशन हमने कर रखी है ऑलरेडी, जिसमें हम लिख सकते हैं 32 को लिख सकते हैं 2 की पावर 5 लिख सकते हैं। तो हम यहाँ लिख देते हैं इसको डायरेक्ट 2 की पावर 5। 32 की जगह 2 की पावर 5 लिख दे, लेकिन ऊपर कौन सी पावर है, टू बाय फाइव। तो अब यहाँ पर भी सेम यही लॉ लगेगा। तो क्या लिखेंगे, 2 की पावर 5 इंटू टू बाय फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल, क्या बचा 2 की पावर 2, दैट इज 2 मल्टीप्लाई 2, ठीक है। तो 2 की पावर 2 का मतलब क्या है, 3, मतलब 2 टाइम्स हम 2 को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो 2 टू ज़ा 4, ये आ जाएगा आपका आंसर। तो ये था सेकंड पार्ट। चलिए करते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में क्या है, 16 की पावर थ्री बाय फोर, तो यानी कि हमें 16 की प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। तो 16 की करते हैं, 2 8 2 4 2 2, तो यानी कि 16 को हम लिख सकते हैं 1 2 3 4, 2 की पावर 4। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 16 की जगह पर 2 की पावर 4, लेकिन ऊपर क्या है, थ्री बाय फोर है। अगेन सेम लॉ लगेगा, पावर एक ही, अ, बेस एक है, पावर क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई हो जाएंगी। तो 4 मल्टीप्लाई थ्री बाय फोर, फोर से 4 कैंसिल, 2 की पावर आ गई 3, तो यानी कि 2 को हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट इज योर आंसर। तो ये था थर्ड पार्ट। चलिए करते हैं फोर्थ पार्ट। अब फोर्थ पार्ट में 125 की पावर वन बाई थ्री है, यानी कि 125 की हमें प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है, और जो हमने फर्स्ट पार्ट में भी की थी 125 को हम लिख सकते हैं 5 की पावर 3 लिख सकते हैं। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर, ये आ जाएगी 5 की पावर 3, लेकिन ऊपर कौन सी पावर है, माइनस वन बाई थ्री। तो अगेन यही लॉ लगेगा, बेस एक है, जो पावर्स है वो मल्टीप्लाई हो जाएंगी। तो 5 3 इंटू माइनस वन बाई थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, 5 की पावर आ गई माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ मैंने अभी अभी आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा बताई थी कि जब कभी भी ऐसे नेगेटिव होती हैं पावर, हम उसको पॉजिटिव कैसे बना देते हैं, उसका रेसिप्रोकल करके। यहाँ 2 की पावर माइनस वन थी तो मैंने वन बाई टू लिख दिया, तो ऐसे ही 5 की पावर माइनस वन है तो आप इसको लिख सकते हैं वन बाई फाइव, वो हो जाएगा नेगेटिव से पॉजिटिव, तो ये हो जाएगा one by five is your answer.
तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेकेंड। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में भी क्या है, सिंप्लीफाई, हमें इसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टू की पावर टू बाई थ्री, टू की पावर वन बाई फाइव। तो याद करिए लॉज, सबसे पहला ही लॉ है कि अगर हमारे बेस सेम है तो पावर्स क्या होती हैं, ऐड। बेस सेम तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है। तो मैं यहाँ पे साथ के साथ लिख भी देती हूँ कि हम कौन सा लॉ अप्लाई कर रहे हैं। ए की पावर एम, ए की power n, base same, powers क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, ठीक है। बट बेस जो होना चाहिए वो किस में होना चाहिए, मल्टीप्लाई के रिलेशन में होना चाहिए, ठीक है। तो ये अब हम लॉ लगा के इसको सॉल्व करेंगे। ये आ जाएगा टू की power two by three plus one by five. LCM ले लेते हैं, फिफ्टीन, थ्री फाइव सा, फाइव मल्टीप्लाई टू टेन, फाइव थ्री सा, तो ये हो जाएगा टू की पावर थर्टीन बाई फिफ्टीन, ये आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो ये था फर्स्ट पार्ट। चलिए करते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, वन बाई थ्री की पावर थ्री इंटू सेवन है। तो अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखते हैं कोई लॉ है हमारे पास ऐसा। यही लॉ बनता है कि एक ही बेस हो, पावर्स क्या हो जाती हैं, मल्टीप्लाई हो जाती हैं, ठीक है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं कि आ, पहले तो यहाँ पे लॉ लिखते हैं हम, ए की power m into n equals to a की पावर एम इंटू एन, ये वाला लॉ हम लगा रहे हैं, ठीक है, ओके। तो अब देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ पर थ्री है, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, इसको हम ऊपर ले जा सकते हैं कि सबसे पहले तो ऐसे लिखते हैं कि वन बाई ए की पावर अगर m होती है तो उसको हम ऊपर ले जाते हैं तो a की पावर माइनस एम भी हो जाती है। ये मैंने अभी अभी आपको इन्वर्स वाला भी बताया था, राइट। तो आप पहले इसको ऐसे ले जाइए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, थ्री की पावर माइनस थ्री हो जाएगा और ऊपर क्या है, सेवन है, राइट। तो ये हो जाएगा, अब यहाँ ये वाला मल्टीप्लाई कर देंगे हम, थ्री के power minus three multiply seven that is equal three के पावर माइनस ट्वेंटी वन। आप अपना आंसर यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर फिर से अगर आपने इसको नेगेटिव हटाना है तो फिर से आप इसको क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में थ्री की पावर ट्वेंटी वन। आप अपना आंसर ऐसे भी लिख सकते हैं, आप अपना आंसर ऐसे भी लिख सकते हैं। तो कभी भी इन्वर्स में हो आप उसको ऐसे ऊपर की तरफ ले जा सकते हैं। क्लियर है ये बात? तो ये था सेकंड पार्ट। चलिए करते हैं थर्ड पार्ट। तो हम थर्ड पार्ट में देख रहे हैं कि बेसिस सेम है और डिवीजन में है, तो जो पावर्स हैं वो क्या होंगी, सब्ट्रैक्ट होंगी as per our third law. Basis same, powers क्या होती हैं, सब्ट्रैक्ट होती हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे a की पावर m अपॉन a की पावर n, ये हो जाएगा a की पावर m माइनस एन। तो ये लॉ हम लगाने वाले हैं। तो यहाँ आएगा इलेवन की power one by two minus one by four.
तो यहाँ हम लेते हैं एलसीएम, ये आ जाएगा फोर माइनस टू और ये हो जाएगा आपका टू बाई एट, कैंसिल होके आ जाएगा फोर, तो दिस इज इलेवन की पावर वन बाई फोर। तो आप अपना आंसर यहाँ पर भी छोड़ सकते हैं, दिस इज योर आंसर। ठीक है, तो अब करते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में आप देख पा रहे हो कि जो बेसिस है वो डिफरेंट है, बेसिस डिफरेंट है तो पावर्स क्या हो जाती हैं आप लोगों की, मल्टीप्लाई। पावर्स यहाँ पे सेम है as per our fourth law, basis different, powers जो होंगी वो क्या होंगी, एक तरीके से कॉमन आ जाती हैं। तो ये क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए बेस। तो ये क्या आएगा, ए की पावर एम, बी की पावर एम, तो क्या हो जाता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हम पावर को ऐसे लिख देते हैं। अब ये वाला लॉ हम अप्लाई करेंगे यहाँ पर, तो ये आ जाएगा सेवन मल्टीप्लाई एट की पावर वन बाई टू, तो this will be equal to fifty six की power one by two and this is your answer. तो आई होप आपको सारे लॉज क्लियर हो गए होंगे, कैसे कहाँ अप्लाई करना है। So thank you, that's all for this video.